शिक्षा नगरी कोटा में सूरेंट्स और युवाओं को तनाव मुक्त जिन्दगी जीने का संदेश देने के लिए शहर के ही तीन युवा लगातार साइकलिंग प्रतियोगिताओं में खिताब अपने नाम कर रहे हैं कोटा की गौरव खंडेलवाल नितिन सैनी और म्रगेश गुपता ने हाल ही में जैपूर और पाली के बीच हुई बियारेम और्डेक्स साइकल प्रतियोगिता में सूपर रेंडियर साइकलिस का खिताब अपने नाम किया है टीनो युवा बिजनिस और कोचिंग संसान में फिकल्टी के पेशे के साथ जुड़े हुए हैं जो युवां को तनाव मुक्ती जिन्दगी जीने के साथ पर्यावरण को बचाने में योगदान देने के लिए प्रेरित कर रहे हैं दिये हम रोज मुला की जिन्दगी में हमेरे ऑफिस के काम होते हैं घर के काम होते हैं अपने पर्सनल जो भी काम होते हैं उसमें बहुत सारा स्टेश जनरेट होता हैं और उसको रेलीज करने के लिए हम लोग फेस्बूक वाटसेप या अन्या जलत चीजह से जुड़ जाते हैं उससे बचने के लिए हम लोगोंने साइक्लिंग रनिंग, फिटनेस अपना जुडाओ किया हमें साइकलिंग में बड़ी मदद मिलती है तो अभी जिससे हम गए थे तो हम जैपूर से पाली से वापस जैपूर लगबग यह 300 km जाना और 300 km आने लगब 600 km हमें साइकलिंग करी है ऐसे ही लाइफ में भी ऐसे ऐसे मौखे आते हैं, ज 하루 हम को नहीं समझ में आता है, कि हमको क्या DC लेनाачी है, लेकिन मैं यह सोच था हूं, कि सकारत्मक सोच से ही हम आङे बढ़ सकते हैं, और cycle के थूर हम यह message देना चाहते हैं, कि अगर हम सकारतमक सोच रखेंगे तो हम कोई भी मनजिल हासिल कर सकते हैं बले वो 600 किलोमेटर हमने जो साइकल में करी उसी तरीके से आप अपनी जिंदेगी में भी हासिल कर सकते हैं